जीवन अपना व्यठना करो पढ़ो पढ़ाओ बढ़ती चलो तुम में जो है हुने को समझो पेचानो जड़ा प्यार बाटी चलो तुम्हे चाहेंगे देखना दिल में बिठाकर रखेंगे सदा आखी ये खोड़ो और देखो जड़ा बूसको राकर चलो हो सड़ा तुम्हारा इस काव के लिए काम करने का सच में मन है ना? क्यों? विश्वास नहीं है क्या? विश्वास है तभी तो तुम्हारे साथ घुमभीर रही हो इधर उधर जा रही हो फिर क्यों पूछ रही हो? इसलिए पूछ रही हो क्योंकि तुम लोगों ने इतने दिनों से इसके बारे में क्यों नहीं सोचा था? सोचने के लिए मेरे पास कोई सुविदा ही नहीं थी और अब? अब ये सुविदा मेरे हाथ में आई है आप आई हो, आप हमारी समयस्या को समझ कर समाधान करना चाहती हो मास्तर जी भी आपके साथ है ये सब मेरी सुविदा नहीं है आपको तो पता ही है काउं के लोग अगर सायता नहीं करेंगे तो गाउं के लिए हम काम ही नहीं कर पाएंगे और मैं तो एक पागल हूँ दुसरों की बात छोड़िये लर्कों को मैंने कितनी बार कहा कि उन लोगों की बात सुनकर स्कूल मत छोड़ना तुम लोगों को जो लोग दिखा रहा है वो मर्सली पकड़ने के लिए जैसा जाल फेकना होता है वैसा ही है और कुछ नहीं स्वार्च सीथ होते ही तुम लोगों को भी गनेश की तरह इधर उधर बैठ कर समय बिताना पड़ेगा सुना किसी ने तुम मेरे बात नहीं सुनी क्योंकि मैं एक पागल हूँ ली सिप यह से बात दुबढ़ा मत कहना तुम्हें बुड़ा नहीं लगता पहले दिन लोगों ने जब मुझे पागल कहा था तब लगा था लेकिन आजकल नहीं लगता क्योंकि ऐसे समाज में स्वास्थ होकर जीने से अच्छा है पागल होकर जीना अरे दोस्तों तुम लोगों पता है वो जो रिचर्स के लिए लड़की आई है ना क्या पकाती है यार साफ सुत्र कैसे रहना चाहिए कहां का पानी कैसे पीना चाहिए स्वास्ति मनुष्य की मुख्यों संबत्ती है अरे यह सब बाते करके इसे ही पका रहती यार सुना है उसके पास कुछ काम ही नहीं है काम करने के लिए यहां आई है और पता है स्कूल नहीं जाने वाले लड़का लड़कियों के घर भी जाती है क्या होगा दो दिन बाते करेगी फिर चली जाएगी लोग क्या उसके हिस्टाप्चा चलेंगे है ऐसा क्यों कह रहा है हमारे अच्छे के लिए कोई चिंता करे कुछ अच्छा सोचे तो हम लोग को खुशी होने चाहिए यह लो यह भी शाला सीव निकला क्यों सीव उसका बॉडिकाइट बन करने घूम रहा है तुम मतलब बच्छी बाते सोची ने सकते तुम्हारे इसी स्वाभाव के कारण बिश्वजी जैसे लोगों को मौका मिल रहा है क्यों हमने क्या किया देखो तो ठीक है भाई उस पर भरोसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है अरे वो क्या कहना चाहती है सुनने में क्या हर्ज है कोई दिक्केत नहीं है ना क्या कहना चाथी हो यहां नहीं कह सकती हूँ पर हमलोग एक जगा पर इकत्धा होकर यह बात करें तो अच्छा होगा ठीक है' तुम इतना कह रहे हो तो जरूर आऊंगा आऊगे ना अहां लेकिन बात अच्छे नहीं लगी तो मैं एक मिनिट भी नहीं रुकूंगा अच्छा ठीक है अब चलो लोगो यहां मेरा व्यक्तिगत कोई स्वर्थ नहीं है स्वर्थ एक ही है जहां मेरा भविष्व बनाने आई हूँ उन लोगों को कुछ देखे जाओं एक बात सोच कर देखिए मैं तो यहां कुछ दिन रहूंगे काम खतम होगा हौर में चली जाओंगी आप लोग स्वस्थ पानी पीए सो साले का इस्तमाल करके बीमारिया और लज्जा से दूर रहें आपके बेटी बेटी स्कुल में पढ़कर ग्यान अर्जन करकर सिक्षित होकर जिन्दा रहें यह सोचने के लिए खिया मुझे कोई जरूरत बता देते हैं अरे सुनो अभी अभी MLA साहब का भून आया था हाँ देखो उनकी आशा की मुताबिक लोग होना चाहिए नहीं जितने ज्यादा लोग होंगे मीटिंग में उतना ही हमारे लिए अच्छा है देखो हमने तो वादा क्या है तुमको अभी वादा निभाना है समझो आप द्य से सुनो हाँ बिल्कुल हम जैसा कह रहे हैं वैसा ही करो पूरा लोग एक्दम खचा खच भरा दो मिटिंग में ठीक है ओके रखते हैं कि क्या आप किसी बीमारी से परिशान है चाहते हैं डॉक्टर की सला तो हम है आपके साथ बताएंगे आपको जीने की राह कमस्याएं आपकी समाधान देश के मशूर विशेशक्यों के घर बैठे बात करें देश के जाने बाने डॉक्टरों से हमारे लाइव प्रोग्राम स्वस्त किसान में हर शनिवार शाम छे बजे से साथ बजे तक वो ठेकी बोल रही थी यार पहले हमें खुद को समझना परेगा खुद को समझने के लिए ग्यान चाहिए और ग्यान होने के लिए परहाई लिखाई जरूरी है हमने परहाई लिखाई नहीं कि इसलिए हमें ज्यान नहीं इसलिए हम खुद को साफ सुत्र करके रखना नहीं जानते रहना नहीं जानते खाना नहीं जानते अरे हमारे और जानवरों के बिच अंतर क्या है यार सच में, बात को जितना चोचता हूँ, खुद को जानवर जैसा मैसूस होता है अब क्या होगा? वैसे हम लोग ऐसे तो नहीं रहे सकते, लराई करनी परेगी किस के साथ? बहले खुद के साथ, उसके बाद उन लोगों के साथ जिसने हमें जानवर बनाया वो कैसे? अरे ऐसे वो लोग केसे कर सकते यार? हमने उसे सुबिधा दी तभी ना? खबरदार, मीटिंग में लेकिन कोई नहीं जाएगा क्या कर रहे है? नहीं, ऐसे ही किताब देख रही थी, बेठो सुबह ही आने का सोचा था, आपको दिक्कत होगा, इसलिए नहीं आया क्या दिक्कत? सुबह के ताइम आप पराई लिखाई नहीं करते हैं क्या है? वो, ये बात अच्छा, मेरे लिए क्या लाए हो? आप खुद देख लिजे हारी शेव, इतने पुराने किताबे कहां से इकत्था की? कर लिया, आपके काम आने से अच्छा लगेगा हाएगे, क्यों नहीं आएगे? अच्छे से पढ़के मैं तुमको समझा दूगे मुझे नहीं समझाने से भी होगा, बस अपका काम आ जाए तो मुझे अच्छा लगेगा जादू के उपर रिच्छास के लिए पहले भी बहुत से लोग आये थे आये थे और चले गए उन लोगों को क्या फाइदा हुआ, मुझे नहीं पता हमारे लेकिन उन लोगों से कुछ भी फाइदा नहीं हुआ और मुझ से? उन लोगों की तरह आप सिर्फ आपने बारे में नहीं सोच रहे हैं हमारे लिए भी सोच रहे हैं इसलिए आपकी साहता करने में मुझे अच्छा लगेगा ये सच्छ है कि मैंने आपको पहले आसानी से नहीं लिया था हो इसलिए तुम मुझे चुप-चुप कर देख रहे थे अखिर तुमने मुझे पर भरोसा क्या है तो मैं भी तुम पर भरोसा करके एक बात कहती हो तुम अगर सब्धान रहोगी तो अच्छा रहेगा जब तक लोग नहीं बडलते तुमको जो लोग जानते हैं ना वो लोग तुमसे बहुत प्यार करते हैं सार लोग भी और आप? शीव मेरे मुझे आगे बाई क्यों रोकिये? हो क्या गया तुम लोगों को? हमे क्या हुआ? और क्या रख लिया तुमने? क्यों? गाउं में एक इतनी बड़ी मीटिंग होगी? तुम लोगों को फर्क नहीं पड़ता? मीटिंग से हमें क्या मिलेगा? हाँ आज तक कुछ मिला है हमें क्या? तुम लोगों कुछ फाइदा नहीं हुआ? अरे विश्वजीद भाईया ने तुम लोगे लिए क्या कुछ नहीं किया? और तुम लोगों कुछ नहीं मिला बोलते हुए? सरम नहीं आता तुम लोगों! ओई! सरम की बात है तू मत कर! ये! उंगली नी चिकर! क्या कर लेगा? क्या कर लेगा तू? तुम्हारे विश्वजीद भाईया ने हमें खतम कर दिया! क्या क्या बोला था उसने? पॉंट्रेक्ट देगा, थाईवे में ठाबा खोल देगा! कुछ मिला है हमें? दो दिन दो पैसे आते देखकर हमने बीच में ही परहाई चोड़ दी! ना कुछ काम है हमारे पास, ना पढ़ाई! उपर से विश्वजीद भाईया बोलते हमें क्या नहीं मिला! देख भाई, इतना भावुक मत हो, सब ठीक हो जाएगा! क्या ठीक हो जाएगा? क्या ठीक हो जाएगा? बोल देना अपने विश्वीज भीया को, हमारे साथ जो हुआ हुआ, अगर इसके बाद, इसके बाद हमारे गाउं के काम में कुछ बाधा आई, तो वोट तो मिलेगा ही नहीं, उपर से उसे गाउं से भागना परेगा रहने दे यार, इन लोगों से बात करने से कुछ फाइजा नहीं, चल जो हो गया, वो छोड़िये, आप जो है, वो तो हम ठीक कर सकते हैं ना एतने सारे काम, मैं अकेले कैसे करूँगा आपको ये सारे काम, मैं केले करने के लिए किसने कहा है पहले आप अपने घर के बारे में सोचे अच्छे ठीक है, एक बात बताईए, आप लोग पानी कहां से पीते हैं घर के पीसे एक तलाब है, वहीं से पीते हैं सरकार ने पानी का तेप लगाया, पर आज तक पानी नहीं आया सरकार की तेप से पानी नहीं निकलता, ठीक है पर आप लोग खुद तलाब का पानी पीने के लायक बना नहीं सकते हैं क्या ठीक ही तो है बिल्कुल ठीक नहीं है, आप लोग की तलाब में बेड़ा है? ने महीने में एक बार फितकीरी क्लोरिन डाल कर तलाब को साफ करते हो ना ये सब देने की क्या जरूरत है, हमारे तलाब का पानी बिल्कुल साफ है पीने से पहले पानी को फिल्टर करके ठीक तरा उबलत हो ना लक्री कहां मिलती है आसकल, सावल सबजी बनाना ही मुश्किल है पानी उबलने के लिए लक्री कहां से मिलेगी और फिल्टर की बात कहती हो, फिल्टर क्या काम पैसों में आता है देखिए, बहुत सारे उयुपती देकर, आप अपने गल्तियों से चुद करा पाना चाहते हो इन सब में आपकी गल्ती है उस लड़की ने गाव वालों को ऐसे कौन से खुटे पिला दी, सबका सब दिमाग घुम गया उसकी अंदर जरूर कोई बात है निकालो, निकालो, अंदर की बात क्या है, निकालो मुझे बस, मेटिंग में आदमी चाहिए, आदमी समझे, जाओ आपके बात सुना, आज मिलकर बहुत अच्छा लगा हाँ, मैं भी अबसे मिलना चाहती थी आप बहुत दिनों से नहीं आये हैं क्या? आया नहीं था, ये कहने से दुख मुझे ही होगा देखिए, यहां आकर बेटने के लिए मेरे पास जगा ही नहीं है और आप लोग ही बताईए, यहां रास्ते के बीच में रोगी देखूं या पच्ची देखूं ये बात भी भाग या, सरकार को नहीं बताया? बहुत बार बताया था, और इसके लिए बहुत सारे रुपे भी सैंक्सेन हुए थे लेकिन आज तक मुझे पता नहीं चला कि काम क्यों नहीं हो रहा है इस बार होगा, इस बार ये काम होना ही होगा शिव एनिवे, आपको एक बात पुछना चाहती हूँ पुछे दरासेल, यहां की लोगों को किस तरह की बिमारिया होते हैं? जादातर पानी से होने वाली बिमारिया ही होती है इधर उदर का पानी पी लेते हैं और फिल्टर भी नहीं करते हैं ये लोग इसलिए पेट का दर्ड, जॉन्डीज, दिसेंट्री यह सब होता ही रहता है और कॉलेरा भी दो बर मिला है यहां पे घर में 140 बातरून की सुबीदा है नहीं इसलिए ये लोग जहां था गंदगी फैलाते रहते हैं इसलिए आए दिन तो नहीं नहीं बीमारिया लगती रहती है सर्दी, जुकाम, खुजली, चर्म की बीमारिया ये सब इन लोगों की आम बीमारिया है ठेंक यू डक्तर ये सब जानने का मुझे बहुत जरूरत थी आपको शायद देर हो रहा है समयान पर माद अच्छा हूँ शूर शूर आम अल्वेस इतियो खुश्चाल हूंगे खेट पशू भी रहेंगे स्वास्त सरकारी स्कीम का होगा लाब जब एक्सपर्ट्स का मिलेगा साथ किसानों के सवाल विशेशग्यों के जवाब अब जिर्फ एक फोन कॉल पर देखिए अपना खास प्रोग्राम हमारे टोल्टरी नंबर है 18000 113060 18000 113061 हेलो किसान सोमवार से शुकरवार शाम छे बजे सिर्फ दूर्दर्शन किसान पर शुकरवार किसके लिए हमारे लिए ही ना हमस्ते चाची जी नहीं कर टर सकारत लिए बनार है वही नाम लिखाने के लिए जा रही हूं बिश्वजीत ने तो आज तक गाव वाले को कुछ नहीं दिया आती समय थोड़ा सा पतास और फितकरी लेके आऊंगी गाव में बीमारी फैली है ना हमें कब क्या होगा किस से पता अरे चाची जी सुनिये तो अरे सुनिये तो चाची लोगों को क्या हो गया है गाव में इतनी बड़ी एक मीटिंग हो रही है किसी को फरकी नहीं पड़ता चल बैठ देखते हैं अब बात समझ में आए मुझे मेरी समझ में आ गई बात ठीकी समझा था मैंने उसी लड़की का सब कुछ की आधरा है उसी ने गाव वालों को उक्स बर्खलाती है मुझे मुसीवत में धकेलती है किया मैं चुप चाप बैठा रहूं छोड़ूंगा नहीं उसे सबक सिखाना पड़ेगा उसे सिर्फ उसे ही नहीं उस मास्टर को भी सबक सिखाना पड़ेगा एक घंटे के अंदर वो लड़की काउं में नहीं होना चाहिए भी अगर तुम लोगो से नहीं होता है ना नहीं चौरूंगा नहीं चौरूंगा दॉनोंको अ जैसे आए हो वैसे ही चले जाओ यह तो किदर चौकीत है रह गया में पागल हो बात का जवाब बात से देना अच्छा नहीं लगता तुम लोगो को जाने के लिए कहां है चले तेरी तो नहीं जाएंगे क्या कर लेगा रहे तो देखना चाहता है ना मैं क्या कर लूँगा हाँ यह क्या दिखा है तुझे पागल है या नहीं पड़ा के छोड़ूगा तुम लोगों ने आज तक मेरा पागल पंद रिखा ही नहीं तुम किसके सामने खड़ी होकर बात कर रहे हैं तुम किसके सामने खड़ी होकर बात कर रहे हो पता है भी या नहीं यहाँ आप ऐसा क्यों सोच रहे है मैं आपको बीना जाने ही आपकी साथ बाते कर रही ऑं फिर भी आप जानना चाहते हैं आप कौन है तो सुनिये को कि जब से आई हो बोली ज़ा रही हो तुम करो अपना काम करो निकालो मैं तो जो करने की वही कर रही हो अच्छा क्या काम कर रही हो है क्या काम कर रही हो हमारे गाउं में क्या कुछ हो रहा है छानबीन करने का ठेकाले रिखाए क्या इसे छानबीन करना नहीं कहता है हां अगर कोई मुझे बेटने के लिए जगा दिखाता है अगर वो जगा गंदेगी भरी हो तो मैं उसे साफ कर ह लेती हो अगर गंदे की दिखाई देती है तुम्हें कोई बैठने के लिए जबर्दस्ति कर रहा है क्या मुझे बैठने की जरूरत हुई है और आपका ये सोचना भी गलत होगा कि यूपती दिखाकर बाते करने से मैं यहां से चली जाओंगी मैं जाओंगी लेकिन आपकी मन की गंदिगी को साफ करने की बाद साफ रहना सिर्फ मेरे लिए ही नहीं आपकी लिए भी जरूरी है देखो तुम एक बार सोच कर देखिए आपके घर के अंदर आपको मेरी जैसी लेर्की ने ऐसा बाते करने के लिए साहस की है क्यू जानते है आपको एक बात कहती हूं आप जानते है कितना विश्वास और अस्था से लोगों ने आपको प्रतीन इधी बनाया है अगर वो लोग समय पर आपको धोखा देता तो आस क्या आप इस कुरसी पर होते मुझे लगता है आप ये कुर्सी सिर्फ एक बार ही पाना चाहते हैं, है ना? नहीं, आप ये कुर्सी बार-बार पाना चाहते हो इस कुर्सी को बार-बार पानी के लिए आपको लोगों का आवश्यक्ता है आप लोगों को मनुश्य जैसा जीने दीजिए जन्ता के बीना क्या कोई राजा हो सकता है कल नमघर के मैदान में एक मीटिंग रखी है अगर आपको अपने गाउ से प्यार है तो जरूर आईएगा मैं चलती हूँ तो हम अपना सर्वनास खुद ही नहीं करेंगे इसका प्रमान इन दिनों में ही मैंने देखा है हमने अपने ही चार आदमियों को खो दिया एक बार सरकार के बारे में सोच कर देखिए सिक्षा, स्वास्थ, खाइद्य, अर्थिक सुरक्षा क्या नहीं दिया हमारे सरकार ने आप लोग एक बार सोच कर देखिए सिर्फ हमारे जग्रूपता की अभभाब में सरकार ने खुले हाते दिये हुए सिविधा को हम ग्रहन नहीं कर पा रहे है एक बार आपने आप से पुच्छ कर देखिए हाम ये सुभीधा लेकर खुद को सुरक्षत क्यूं नहीं कर पा रहे हैं कहा है दुर्वलता और कौन ये दुर्वलता के फाइदा उठा रहा है कि अब दुर्वलता नमस्ते भायों और बहनों आप लोगों के सामने ऐसा लग रहा है जैसे मैंने कुछ कहने का हक हो दिया है मुझे पूरा विश्वास है जो गल्ती मुझसे हुई है आप लोग माफ कर देंगे और मैं आज खुले दिल से आप लोगों के सामने आया हूँ और वादा करता हूँ कि दोबारा आप लोगों का विश्वास तुटने नहीं दूँगा और आप लोगों के विश्वास को साथ में ले करके मैं अपना काम करूँगा इस बार आप लोग मुझे पर विस्वास कर सकते हैं आप लोग मुझे माफ कर दे यही मैं चाहता हूँ और आज से एक नई विपलब की शुरुआत हुई है और ये शुरुआत है स्वच भारत की, स्वच अभियान की, स्वच विपलब की धेनवाद अखिर अपने गलितिया जो मान लिया, इसलिए धन्यवाद धन्यवाद तो मुझे तुम्हें देना चाहिए क्योंकि तुमने एक नई विश्वजित को जनम दिया है और समाज के साथ रहने का, काम करने का मौका दिया है Most welcome भायों और बहनों, आई थी मायंक की जादू का रिसास के लिए और जारी ही हूँ, आप सबकी यादे दिल में लेकर अगर आप लोगों को मैं भी याद रहूंगी, तो अच्छा लेगेगा आए, हाम लोग एक साथ ही कहते हैं स्वास्त रहना हमारा अधिकार है स्वास्त रहना हमारा अधिकार है स्वास्त रहना हमारा अधिकार है स्वास्त